हम सभी शिक्षक को भली भांति पता है कि हर साल हमें एस डी एम I S को अपडेट किया जाना है, जिसके लिए प्रोग्रेशन, न्यू एडमिशन और वेरिफिकेशन का कार्य किया जाना आवश्यक है। ई विद्यावाहिनी में जब वर्गवार प्रोग्रेशन किया जा रहा है तो फिर भी प्रोग्रेशन पेंडिंग दिखा रहा है, जिसके कारण डाटा फ्रीज और वेरिफिकेशन का कार्य नहीं हो पा रहा है। डाटा फ्रीज हेतु पेंडिंग प्रोग्रेशन को समाप्त किया जाना आवश्यक होगा। पिछले समय में हमने देखा है कि बच्चे का जब एडमिशन किया जाता तो बच्चे का नाम दूसरे विद्यालय में शो कर रहा था या अपने ही विद्यालय में कई वर्गों में उनका नाम आ रहा था, जिससे निपटारा पाने के लिए बहुत से शिक्षकों ने उस बच्चे को आर्काइव कर दिया था। हालाँकि वो टीसी के साथ आता है और न्यू एडमिशन के लिए सारी प्रक्रिया करने के बाद भी फिर से डुप्लीकेसी की समस्या आ रही है और स्टूडेंट आईडी के साथ जब सर्च किया जाता है तो लाल रंग में लिखा आता है this student is already archived और ACTION बटन भी नहीं आ रहा है। एडमिशन के लिए ACTION बटन का आना आवश्यक है। इस समस्या का निदान पाने के लिए आप उस विद्यालय का नाम नोट कर लें जिस विद्यालय से बच्चा आया हो और वहां के एचएम से आप संपर्क कर सकते हैं। फिर वहां के शिक्षक को ये कार्य SDMIS में करने होंगे। वहां के एचएम ई विद्यावाहिनी लॉगिन करेंगे और स्टूडेंट एक्टिविटी को टच करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन व्यू अपडेशन को टच करें। उसके बाद स्टूडेंट आर्काइव लिस्ट है, उसे टच करें। नीचे जाएं, यहाँ पर स्टूडेंट आईडी का जो ऑप्शन है उसमें स्टूडेंट आईडी डालकर सर्च करेंगे। सर्च करने पर यहाँ पर पता चल रहा है कि एक ही आईडी तीन वर्गों में उनका नामांकन था जिसे आर्काइव किया गया है। तीनों को टच करेंगे और अनआर्काइव कर देंगे। Yes, your records were successfully unarchived. Okay. के लिए स्टूडेंट एक्टिविटी को टच करें, स्टूडेंट प्रोग्रेशन में जाएं, नीचे जाकर प्रोग्रेशन का जो सेक्शन है उस उसे टच करेंगे, क्लास सर्च करेंगे, यहाँ पर उस बच्चे का नाम आपको नज़र आएगा। प्रोग्रेशन सेक्शन में जाकर बच्चे को प्रोग्रेस कर देंगे। सभी आंकड़े सही सही भरकर वहाँ से प्रोग्रेस कर देंगे और promoted and move to other school कर देंगे। बस इतना ही करना होगा। अब आपका काम हो जाएगा। अब बच्चे का एडमिशन आसानी से कर सकते हैं और ACTION बटन भी आ जाएगा।